नमस्कार, nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
Confederation of All India Traders CAT ने शॉपी द्वारा भारत छोड़ने के निर्णय लेने का स्वागत किया है और कहा है कि कोई भी कंपनी जो भारत के संप्रभु कानून का उल्लंघन करेगी और भारत से एकत्र किए गए डेटा का उल्लंघन करेगी, उसको भी शॉपी की तरह भारत छोड़ना पड़ेगा। देश में कई अन्य विदेशी वित्त पोषित कंपनियां हैं जो आदतन भारतीय कानूनों के साथ खिलवाड़ कर रही है और विभिन्न प्रकार की कुप्रथाओं में शामिल है। ऐसी कंपनियों को या तो अपने व्यापार करने के तरीके में तुरंत बदलाव लाना चाहिए, अन्यथा उनको भी शॉपी की तरह अपनी बोरी या बिस्तर बांध लेना चाहिए। यह कहते हुए कैट के राष्ट्रीय अध्यक्ष BC Bhartiya एवं राष्ट्रीय महामंत्री प्रवीण खंडेलवाल ने शॉपी के भारत से बाहर जाने पर टिप्पणी करते हुए कहा, कैट ने सबसे पहले 16 सितंबर 2021 को शॉपी के खिलाफ जोरदार आवाज़ उठाई थी और बाद में वित्त मंत्रालय और वाणिज्य मंत्रालय के साथ लगातार फॉलोअप भी किया। भरतिया एवं खंडेलवाल ने कहा कि कैट ने 16 सितंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक पत्र भेजा, जिसमें SCA समूह के स्वामित्व वाले शॉपी के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की थी। समर्पण सेवा समिति व भाजपा NGO आघाड़ी ने पूर्व विधायक गिरीश व्यास के जन्मदिन के अवसर पर उनको शॉल व श्रीफल देकर सत्कार किया। इस अवसर पर लड्डू का वितरण किया गया। नरेश जुमानी, डॉक्टर महेश तिवारी, डॉक्टर सुरेश चांडक, मदन गोपाल पुरोहित, रमेश जसोरे, अशोक बम, राजू बाग, मनोज अग्रवाल, सुहास बीड़कर, मनोज तिवारी, अजय टक्कामोरे, राकेश गांधी, हितेश जोशी, महेंद्र कटारिया, मधुसूदन सारडा, किशोर पाटिल, शरद हाड़ा, अशोक सावरकर, किशोर शर्मा, प्रकाश शर्मा, सूरज सिंह ठाकुर आदि ने व्यास का सत्कार किया। जरीपटका में सिंधी समाज के इष्टदेव वरुणावतार झूलेलाल की जयंती पर प्रतिवर्ष धूमधाम से आयोजित किए जाने वाले त्रिदिवसीय चेट्रीचंड महोत्सव में कई विशेषताएं होती है। इसमें न केवल सिंधी संस्कृति सभ्यता की झलक रहती है, बल्कि सिंधी बोली के बढ़ावे के लिए भी लोगों को प्रेरित किया जाता है। जरीपटका में भारतीय सिंधु सभा nagpur महानगर शाखा की ओर से 2, 3 एवं 4 अप्रैल को दयानंद पार्क में भव्य आयोजन होगा। उल्लेखनीय है कि पूरे विश्व में यह महापर्व धूमधाम से मनाया जाता है। भारतीय सिंधु सभा, सिंधु युवा फोर्स एवं क्षेत्र स्थित दरबारों, पंचायतों, संगठनों, शैक्षणिक संस्थानों एवं सामाजिक संस्थाओं के सहयोग से इस बार झूलेलाल जयंती का पावन पर्व संयुक्त रूप से मनाया जाएगा। कार्यक्रम के सफलतार्थ एक महासभा का आयोजन समाधि साहिब जरीपटका में भारतीय सिंधु सभा nagpur महानगर के अध्यक्ष घनश्यामदास कुकरेजा एवं मनपा स्थायी समिति के पूर्व अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा की अध्यक्षता में किया गया। कुकरेजा ने बताया कि इस बार 2 अप्रैल को 5000 से अधिक समाज बंधुओं को स्कूटर रैली में शामिल करने की जिम्मेदारी सिंधु युवा फोर्स के अध्यक्ष गुड्डू केवल रामानी एवं आहूजानगर सिंधी पंचायत के अध्यक्ष राजू ढोलवानी को दी गई है।
स्वर्गीय देवकीबाई बंग हाई स्कूल एवं जूनियर कॉलेज में हेल्दी बेबी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए लगभग 92 बच्चों ने पंजीकरण किया था। इसमें बच्चों के मानसिक और शारीरिक पहलुओं को ध्यान में रखते हुए विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया। बच्चों का चिकित्सीय परीक्षण ग्रामीण अस्पताल के चिकित्सा अधिकारी एवं उनके स्टाफ द्वारा किया गया। दो ग्रुप में हुई इस प्रतियोगिता में ग्रुप ए में आरोही सुंदूरकर ने प्रथम, अनन्या नागोसे ने द्वितीय व युविका कैकाड़े व शिवांशु गुप्ता ने तृतीय स्थान प्राप्त किया। ग्रुप बी में प्रथा गुप्ता ने प्रथम, तिवस्कर ने द्वितीय व पायल चांदपुरकर ने तृतीय पुरस्कार प्राप्त किया। प्रतियोगिता में भाग लेने वाले सभी बच्चों को विशेष प्रोत्साहन पुरस्कार भी दिया गया। इस कार्यक्रम को सफल बनाने में पर्यवेक्षक अतुल कटरे, श्वेता तुपेकर, नितिन लोहकरे, मनीषा कटरे, रेणु वारकरी, कल्पना आवारे, करिश्मा कुंभारे, रेखा पाटिल, अन्य शिक्षक शिक्षिकाओं ने परिश्रम किया। गंगाबाई घाट रोड के गुजरनगर परिसर के रहने वाले 90 परिवार को गलत पानी बिल भेजा गया। इसकी शिकायत परिसर के नागरिकों ने OCW और मनपा से की। इस बात की शिकायत परिसर के नागरिकों ने समाजसेवी विनोद इंगोले से भी की। पानी का कम उपयोग होने के बाद भी नल का बिल ज़्यादा भेजा गया। इस संबंध में इंगोले के नेतृत्व में OCW Hirvinagar और कार्यकारी अभियंता जल प्रदाय विभाग मनपा को ज्ञापन सौंपा गया, जिसके बाद संबंधित परिवारों को सुधारित बिल दिए गए। भोई समाज मासिक मुख्य संपादक चंद्रकांत लोणारे एवं उनकी संपादक टीम ने मासिक पत्रिका का तीसरा वर्धापन दिन तिलक पत्रकार भवन पंचशील टॉकीज बर्डी nagpur में चंद्रकांत मेश्राम की अध्यक्षता में सफल आयोजन किया। किसी ने सोचा भी नहीं था कि यह वर्धापन दिन सभी पुरस्कृत प्रतिभावान कलाकारों एवं समाज सेवकों के लिए प्रेरणा स्रोत बनेगा। वर्धापन दिन के इस कार्यक्रम में maharashtra के विभिन्न स्थानों से भोई गौरव मासिक के सदस्य एवं पाठक पहुंचे थे। वर्धापन दिन में समाज के कलाकारों, समाज सेवकों पर मानव पुरस्कारों की बौछार हुई। इसका आनंद कलाकारों के साथ साथ संपूर्ण समाज के सदस्यों ने भी लिया। भोई समाज के कलाकारों को अपना हुनर दिखाने एक मजबूत मंच भोई गौरव मासिक के द्वारा दिया गया है। वर्धापन दिन के आयोजकों का सभी का हृदय से धन्यवाद माना एवं कलाकारों ने आगे और कुछ नया कर दिखाने का संकल्प लिया। परशुराम सर्वभाषीय ब्राह्मण संघ एवं विप्र फाउंडेशन के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित विवाह योग्य वर-वधु परिचय सम्मेलन स्थानीय राजस्थानी ब्रह्म समाज भवन में संपन्न हुआ। दो दिवसीय आयोजन की शुरुआत 26 मार्च को ब्राह्मण मैट्रिमोनियल वेबसाइट के लोकार्पण के साथ हुई। इस वेबसाइट का लोकार्पण वेदाचार्य मोरेश्वर घैसास गुरुजी द्वारा किया गया। इस अवसर पर मालीराम शर्मा, पूर्व महापौर दयाशंकर तिवारी, श्रीकांत देशपांडे, ब्राह्मण सेवा संघ ठाणे की नंदिनी गोरे, विप्र फाउंडेशन के vidarbha जोन अध्यक्ष महेंद्र शर्मा, रामनारायण मिश्रा, मनीष त्रिवेदी, शैलेश अवस्थी, दिनेश उपाध्याय, राजेंद्र पुरोहित, लक्ष्मी नारायण शर्मा प्रमुख रूप से उपस्थित थे। इस अवसर पर मिलाप 2022 पुस्तिका का भी विमोचन किया गया।
अपने संबोधन में घेसास गुरुजी ने वेबसाइट को आज के समय की ज़रूरत बताया। आज के समय में सभी विप्र समाज में रोटी बेटी के संबंध बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया। नंदिनी गोरे ने युवाओं की समाज के प्रति बढ़ रही दूरी पर चिंता व्यक्त करते हुए इसे जल्द सुलझाने की सलाह दी। 27 मार्च को विवाह योग्य वर-वधु सम्मेलन का उद्घाटन कांग्रेस महासचिव उमाकांत अग्निहोत्री, विनोद चतुर्वेदी एवं आयोजन समिति के अध्यक्ष संजय पालीवाल द्वारा दीप प्रज्वलित कर किया गया। nagpur के फैशन एवं नवीनतम कलेक्शन के चहेतों के लिए तानाबाना एग्जीबिशन फिर से एक बार सोमवार 28 मार्च को होटल सेंटर पॉइंट रामदासपेठ में प्रस्तुत हुआ। यह एग्जीबिशन आज भी शुरू रहेगा। आयोजिका शोभा ललित लोया के अनुसार एग्जीबिशन में आगामी फेस्टिवल को ध्यान में रखते हुए कोलकाता, दिल्ली, मुंबई के प्रसिद्ध डिजाइनर अपने विभिन्न कलेक्शन के माध्यम से ऑरेंज सिटी में प्रस्तुत हुए हैं। साथ ही साथ संपूर्ण भारत से करीब 50 डिजाइनर अपने नवीनतम डिजाइनर कलेक्शन के साथ आए हैं, जिसमें प्रमुखता से नवीनतम home decor products, saris, kurtis, gown, tunics, imported gift items, accessories, purses, designer परिधान, real diamond, silver gold diamond, oxidise, Rajasthan Thailand bags, imported branded goggles, footwear, apparels, pure leather purses, laptop bag, wonder shape, steam press, bedsheet, Rajasthani chunni ghagra, leheriya, gota patti collection, Banarasi dupatta sari, Govardhan milk product, Gujarati chaniya choli, cloth material, तोरण एवं डेकोरेशन आइटम आदि का विभिन्न कलेक्शन प्रस्तुत किया जा रहा है। एग्जीबिशन आज रात 8 बजे तक शुरू रहेगी। स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत nagpur महानगर पालिका ने सोमवार को प्रतिबंधित प्लास्टिक बैग के संबंध में आसीनगर जोन के उपद्रव खोजी दल ने कार्रवाई की। टीम ने आसीनगर जोन के कमल बाजार स्थित राजपूत रेस्टोरेंट के खिलाफ प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल करने पर कार्रवाई करते हुए 5000 रुपये का जुर्माना वसूला। कुल मिलाकर उपद्रव खोजी दल ने सोमवार को एक प्रतिष्ठान के खिलाफ कार्रवाई की और 5000 रुपये का जुर्माना वसूला। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और NDS प्रमुख वीरसेन तांबे के नेतृत्व में यह कार्रवाई की गई। राज्य सरकार की ओर से कोवैक्सीन और कोविशील्ड टीके का पर्याप्त स्टॉक प्राप्त होने के कारण 18+ और 45+ आयु वर्ग के सभी नागरिकों का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर आज शाम के 4 बजे तक टीकाकरण होने वाला है। इस आयु वर्ग के नागरिकों को कोविशील्ड टीका निःशुल्क दिया जाएगा। मनपा की ओर से बड़े पैमाने पर नागरिकों को टीका लगवाने का आह्वान किया जा रहा है। पहला डोज, दूसरा डोज और इसी तरह पात्र नागरिकों के लिए बूस्टर डोज लेने के लिए टीके पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। इसी तरह 15+ आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन टीके का स्टॉक पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो चुका है। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन, ऑफलाइन दोनों तरीकों से पंजीकरण किया जा सकता है। यह जानकारी मनपा के स्वास्थ्य विभाग की ओर से दी गई है। इसी तरह ग्लोबल मॉल बर्डी में ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी सभी नागरिकों के लिए टीकाकरण सुबह 10 बजे से शाम के 4 बजे तक किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर बहिरवार ने दी है।
उज्ज्वल गोरक्षण ट्रस्ट के अध्यक्ष महेंद्र कटारिया के मार्गदर्शन में एवं ट्रस्ट के अन्य ट्रस्टियों की उपस्थिति में पूर्व विधायक गिरीश व्यास को उनके जन्मदिन अवसर पर शाल और श्रीफल देकर सत्कार किया गया। इस अवसर पर भाजपा पूर्व nagpur मीडिया प्रमुख व समाजसेवी मनोज अग्रवाल, अशोक सावरकर, राकेश गांधी आदि मान्यवर उपस्थित थे। पूर्व विधायक गिरीश व्यास के जन्मदिन के अवसर पर पूर्व वर्धमान नगर स्थित राधाकृष्ण हॉस्पिटल ट्रस्ट के रामदत्त गोयल, जगदीश गुप्ता, ऋषि खुंगर, मधुसूदन सारडा, श्रद्धा पाठक व साजिद शेख ने उनका शॉल व श्रीफल देकर सत्कार किया। इस अवसर पर अनेक गणमान्य लोग उपस्थित थे। सिंधी समाज के इष्ट देवता वरुण अवतार झूलेलाल का जन्मोत्सव 2 दिन बड़ी धूमधाम से गांधी सागर झूलेलाल मंदिर परिसर पर 1 और 2 अप्रैल को मनाया जाएगा। इस संदर्भ में कलगीधर दरबार में एडवोकेट माधवदास ममतानी, महंत मोहनदास ठाकुर के सानिध्य में अध्यक्ष रमेश जेसवानी की अध्यक्षता में एक महासभा का आयोजन किया गया। महोत्सव में विभिन्न प्रतियोगिता के साथ सिंधी त्यौहार स्पर्धा का भी आयोजन किया जाएगा। परिवहन समिति के मनोज मोरियानी के नेतृत्व में 4 बसों का इंतजाम किया जाएगा, जो कि बस जरीपटका से गांधी सागर झूलेलाल मंदिर तक सुबह 11 बजे से 4 बजे तक आना जाना करेगी। साई चांदूराम दरबार साहिब से सन्मुख सेतिया, तुलसी खुशालानी, नीचलदास चावला और जयराम सेतिया के मार्गदर्शन में सिंधी छेज नृत्य 2 अप्रैल रात्रि 9 बजे प्रस्तुत किया जाएगा। सभा में एडवोकेट माधवदास ममतानी, डॉक्टर गुरमुखदास ममतानी, पूरनलाल, महंत ठाकुर मोहनदास, रमेश जेसवानी, मेघराज मैनानी, मनोज मोरियानी, मनोहर खुशालानी, सतीश मीरानी, सुनील जग्यासी, राजूभाई माखीजा, कंवल आडवाणी, डॉक्टर गुरमुख ममतानी, पूरन ममतानी, श्याम सावलानी, नरेश हिरवानी, मुरलीधर जबानी, महेश राजानी, बलदेव मंशानी, परमानंद टहलियानी, तुलसी खुशलानी, सन्मुख सेतिया, जयराम सेतिया की मौजूदगी रही। जरीपटका क्षेत्र के हनुमान मंदिर प्रांगण में अखिल भारतीय सिंधी समाज एवं संजीवनी फाउंडेशन के सहयोग से स्त्री रोग प्रसूति तज्ञ धर्मार्थ दवाखाने का शुभारंभ हुआ। कार्यक्रम समारोह में मंच पर प्रमुख अतिथि के रूप में सिंधु एजुकेशन सोसाइटी की अध्यक्ष वीना बजाज, पूर्व नगर सेवक वीरेंद्र कुकरेजा, पूर्व नगर सेविका प्रमीला मथरानी, डॉक्टर पुष्पा पुंशी, डॉक्टर हेमंत असरानी, श्री हनुमान मंदिर ट्रस्ट अध्यक्ष सुरेश नाथानी, संजीवनी फाउंडेशन के अध्यक्ष वाधनदास तलरेजा, डॉक्टर जेनिका कुंगवानी, अखिल भारतीय सिंधी समाज vidarbha प्रांत के अध्यक्ष गोवर्धन कोडवानी, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष चंद्रभान सेतिया, राष्ट्रीय सचिव दौलत कुंगवानी, राष्ट्रीय सचिव सतीश मीरानी, महासचिव रवि चंदवानी, vidarbha प्रवक्ता अशोक आहूजा उपस्थित थे। सर्वप्रथम श्री झूलेलाल की मूर्ति पर माल्यार्पण कर दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। वीना बजाज ने अपने संबोधन में बताया कि दीन दुखियों की सेवा ही ईश्वर सेवा है। धर्मार्थ दवाखाने में माताओं, बहनों व महिलाओं को अधिक सुविधाएं मुहैया कराई जाएगी।
प्रसिद्ध स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर पुशी ने हर संभव सहायता करने का आश्वासन देते हुए स्वास्थ्य सेवाएं देने हेतु आश्वस्त किया। साथ ही अन्य अतिथियों ने अखिल भारतीय सिंधी समाज द्वारा किए जा रहे कार्यों की सराहना की व धर्मार्थ दवाखाने के लिए शुभकामनाएं दी। मंच पर उपस्थित सभी अतिथियों का अध्यक्ष द्वारा शॉल, श्रीफल, पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया गया। वर्धमान नगर स्थित VMV वाणिज्य JMT कला एवं JJP विज्ञान महाविद्यालय में IQAC तथा फैकल्टी डेवलपमेंट समिति के संयुक्त तत्वावधान में ट्रेन the trainer के तहत 6 दिवसीय कार्यशाला लर्नर्स एज 2022 का हाल ही में आयोजन किया गया। इस कार्यशाला के लिए डॉक्टर अजय सेमल्टी तथा डॉक्टर अमृता भुस्कुटे को सम्मानित फैकल्टी मेंबर्स के रूप में आमंत्रित किया गया था। उन्होंने विद्यार्थी केंद्रित इस कार्यशाला में प्रौद्योगिकी के विभिन्न पहलुओं पर मार्गदर्शन किया। कार्यशाला में कुल 40 प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर मुरलीधर चांदेकर, IQAC प्रमुख डॉक्टर शुचिस्मिता मिश्रा, कार्यशाला की संयोजक डॉक्टर सरिता करंगुटकर, कंप्यूटर विभाग का स्टाफ तथा समिति के सभी सदस्यों ने कार्यशाला की सफलता हेतु प्रयास किए। हाल ही में nagpur सराफा एसोसिएशन के अध्यक्ष पद पर पुरुषोत्तम कावले तथा सचिव पद पर राजेश रोकड़े निर्विरोध चुने गए। दोनों पदाधिकारियों के निर्विरोध निर्वाचन पर सराफा व्यवसायियों ने खुशी जताई और इस विशेष उपलब्धि पर उनका अभिनंदन किया। maharashtra भाषा सभा के कार्यालय कक्ष में आयोजित हाइक्यू कार्यशाला की अध्यक्षता करते हुए जापान की 3 कतार में वार्णिक छंद की तकनीकी जानकारी देते हुए डॉक्टर शशिवर्धन शर्मा शैलेश ने इस समय की आवश्यकता बताया। इस विषय पर विस्तार से इतिहास के साथ सशक्त हाइक्यू प्रस्तुत कर पारसनाथ शर्मा, डॉक्टर कृष्ण कुमार द्विवेदी, नरेंद्र परिहार ने विश्लेषण कर श्रोताओं व लेखकों के हाइक्यू सुन उनका मार्गदर्शन किया। डॉक्टर विजय कुमार श्रीवास्तव के कई कौतूहल भरे प्रश्नों का समाधान किया। उन्होंने इसकी आवश्यकता और श्रोताओं की जरूरत पर मंथन करने का कवियों को अधिक ध्यान देना चाहिए। जब भी बोलिए वक्त पर बोलिए, बोलिए तो बोलिए, मुक्तसर के लिए भारतीय साहित्य बिना काव्य के अधूरा है, इस आशय के विचार मान्यवरों ने प्रस्तुत किए। अंत में आभार नरेंद्र परिहार ने माना। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के हिंदी एवं तुलनात्मक साहित्य विभाग द्वारा महादेवी वर्मा की 115वीं जयंती के अवसर पर महादेवी के साहित्य संसार में महिला विषय पर सम्मिश्र पद्धति से शनिवार 26 मार्च को आयोजित राष्ट्रीय संगोष्ठी की अध्यक्षता करते हुए विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने कहा कि महादेवी का साहित्य 21वीं सदी में पथ प्रदर्शक है। उन्होंने स्त्री अस्मिता की चर्चा करते हुए कहा कि पश्चिमी देशों और यूरोप के अंधानुकरण ने स्त्री अस्मिता को प्रभावित किया है। उन्होंने महादेवी वर्मा के रचना संसार में महिला के संदर्भ में स्वस्थ समाज और श्रेष्ठ पारिवारिक जीवन की आवश्यकता पर बल दिया।
विश्वविद्यालय के तुलसी भवन स्थित महादेवी वर्मा सभागार में संपन्न हुई संगोष्ठी में मुख्य अतिथि महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय बीकानेर की पूर्व कुलपति प्रोफेसर चंद्रकला पाड़िया तथा सारस्वत अतिथि के रूप में हिंदी माध्यम कार्यान्वयन निदेशालय दिल्ली विश्वविद्यालय की कार्यवाहक निदेशक प्रोफेसर कुमुद शर्मा ने संबोधित किया। प्रोफेसर कुमुद शर्मा ने महादेवी की रचना संसार की चर्चा करते हुए कहा कि उनकी रचनाओं में जय पराजय, शक्ति दुर्बलता और जीवन मृत्यु की व्यापक दृष्टि दिखाई देती है। बढ़ती हुई तपिश की वजह से पक्षियों को जल एवं दाने का अभाव हो जाता है। पक्षियों में व्याकुलता निर्माण होती है। कई बार जल के अभाव में पक्षियों के बगैर जल के प्राण निकल जाते हैं। मानवीय भूल की वजह से इस प्रकार की परिस्थिति का निर्माण होता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए अपने कर्तव्य का पालन करते हुए संस्था के द्वारा पूर्व विधायक गिरीश व्यास के हस्ते जलपात्र वितरण व जनजागृति अभियान की शुरुआत इतवारी क्षेत्र से जलपात्र वितरित कर की गई। कार्यक्रम का आयोजन बाला पलसापुरे, भावेश श्रीमानकर, शेखर, हर्ष, मनीष गिल्लरकर, मनीष पिंजरकर द्वारा किया गया। कार्यक्रम में प्रमुख उपस्थिति पूर्व नगर सेविका वंदना एंगटवार, डॉक्टर राजा, मानव सेवा संघ के अध्यक्ष सुभाष कोटेचा, आनंदराव सवाने, विजय कुमार पांड्या, नितिन नखाते, कमल बज, मनोज बंड, लालू गंगवाल, रमेश उदापुरकर, सुमत लल्ला, सनत जैन, नरेश जुमानी, प्रशांत मानेकर, भरत शाह, दिनेश सावलकर, मनोज गिल्लरकर, संजय सावंतसुखा, जीवन पराते, अनिल मानेकर, संजय टक्कामुरे, संतोष नखाते, गुड्डू टक्कामुरे, सुमित पिंजरकर, पंकज कुकसे, सोनू जैन, विशाल जैन, रिंकू जैन, प्रसाद तातावार, रजनी जैन, अनीता काशीकर, सुनैना सोनी, छाया जैन आदि मान्यवरों की रही। यातायात पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2759 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर 64,000 रुपये का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत 3 मामलों में 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे 7,000 रुपये का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत एक मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया और उससे 1,000 रुपये का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।